क्या 15-16 साल के students के लिए महीने का दो से तीन लाख रुपए कमाना पॉसिबल है? आज से चार दिनों पहले विस्तारा की मुंबई से बेंगलुरु की फ्लाइट में मैं दो टीनेजर्स को मिला। एक की उम्र थी 15 साल, दूसरे की उम्र थी 16 साल। मैंने नोटिस किया they were talking about some freelancing projects. I was curious to know more, तो मैंने ही कॉन्वर्सेशन को स्टार्ट किया। अब उस 30 मिनट के आसपास की कॉन्वर्सेशन में जो भी मैंने जाना, जो भी मैंने सुना, वो मेरे लिए बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग था। और बातों ही बातों में उन्होंने अपने मंथली एवरेज इनकम के बारे में भी बताया, जो जानने के बाद में मैं डेफिनेटली बहुत ही ज्यादा सरप्राइज था। आपको भी बताता हूं, वीडियो देखते रहो। 5000 लाइक्स ऑन this video और मैं उनके साथ में एक डिटेल्ड पॉडकास्ट करने वाला हूं आप लोगों के लिए, तो जल्दी से स्मैश that like button. हाँ जी, तो इस वीडियो में मैं आपके साथ में उसी कॉन्वर्सेशन में से कुछ बातें ऐसी शेयर करने वाला हूं जिन्होंने उनकी लाइफ को तो चेंज किया ही पॉजिटिव तरीके से, आप में से काफी सारे लोगों की लाइफ को भी चेंज कर सकती है। यानी कि अगर आप भी एक teenager हैं, student हैं, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस जितने भी साल के हैं, अगर आप अपनी पढ़ाई के ऊपर फोकस करते हुए बाकी और काम को करते हुए दो से तीन लाख महीने का कमाना स्टार्ट करना चाहते हैं तो डेफिनेटली ये चीजें बहुत हेल्पफुल होने वाली है। When and how did this start? अब वैसे तो उनकी प्रेजेंट एज पंद्रह और सोलह साल की है, पर मैं डेफिनेटली जानना चाहता था कि उन्होंने इस पर्टिकुलर स्टेज पे पहुंचने के लिए शुरुआत कब करी थी। उन्होंने बताया कि उनको ये काम करते हुए लगभग लगभग तीन साल हो चुके हैं। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि उन्होंने साथ में काम करना सिर्फ दस महीने पहले से स्टार्ट किया है। उसके पहले they were working as two individuals और वो दोनों एक दूसरे को जानते भी नहीं थे। हाँ, तो साथ में काम करना स्टार्ट करने के पहले जो उनकी मंथली एवरेज इनकम हुआ करती थी वो होती थी बीस हजार रुपए से चालीस हजार रुपए महीना। हाँ, और रही बात कि दोनों ने ये काम करना स्टार्ट कैसे किया, तो क्योंकि यहाँ पे मैं दो इंडिविजुअल्स के बारे में बात कर रहा हूं when they started, तो दोनों की डेफिनेटली स्टोरी थोड़ी थोड़ी अलग थी। पर अगर मुझे कॉमन ग्राउंड पे बात करनी है तो मैं ये बोल सकता हूं कि दोनों ने ही काम करना स्टार्ट किया अपनी पढ़ाई के साथ में। जब भी उनको अपनी पढ़ाई से टाइम मिलता था तो वो कुछ टाइम देते थे कुछ नई स्किल सीखने के लिए। हर एक दिन वो लगभग एक घंटा निकाल लेते थे इस पर्टिकुलर नई स्किल के ऊपर काम करने के लिए, सीखने के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए। और हाँ, ये एक घंटा उनकी पढ़ाई को, उनके दोस्तों को, उनके परिवार को, किसी भी चीज को डिस्टर्ब नहीं करता था। इन्होंने सीखने के लिए डेफिनेटली यूट्यूब जैसे फ्री प्लेटफॉर्म और भी बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म जहां पे फ्री कोर्सेज अवेलेबल होते हैं उन्हें यूज किया ताकि ज्यादा पैसा नहीं लगाना पड़े कुछ चीज सीखने के लिए। इनमें से एक ने डेफिनेटली हाँ कुछ पेड कोर्सेज यूज किए हैं, पर दूसरे ने एक भी रुपया इन्वेस्ट नहीं करा कोई भी चीज को सीखने के लिए। He learned everything for free. और इनके लिए सबसे बड़ा गेम चेंजर होते थे समर वेकेशंस, जहां पे ये और भी ज्यादा टाइम निकाल सकते थे उन स्किल्स को सीखने के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए, क्योंकि तब ना तो पढ़ाई की टेंशन होती ना और किसी चीज की टेंशन होती है, and they can always put in a lot of hours every single day. How Did they meet? अब जब उन्होंने मेंशन किया कि वो सिर्फ 10 महीने पहले से ही साथ में काम कर रहे हैं, उसके पहले they were working as an individual, तो ये पूछना डेफिनेटली बनता था कि वो मिले कैसे। ये एक दूसरे को डेढ़ साल पहले मिले in some networking event in Mumbai, दोनों ही वो बेस एट मुंबई। तो ये एक दूसरे को मिलने के अलावा बाकी सारे और लोगों से भी मिले, काफी सारे लोगों के साथ में नेटवर्क किया, सोशल मीडिया हैंडल्स को, कॉन्टैक्ट नंबर्स को एक्सचेंज किया, एक दूसरे के साथ में कनेक्ट करना स्टार्ट किया सेल्फलेसली। अब वैसे तो ये दोनों ही काफी सारे और लोगों के साथ में भी टच में थे, पर इन दोनों की वाइब धीरे धीरे मैच करने लगी। इन्होंने सोचा कि शायद साथ में काम किया जा सकता है। फिर क्या था, they started discussing more on how they can work together, कैसे वो चीजों को स्केल कर सकते हैं, कैसे एक दूसरे को हेल्प कर सकते हैं, कैसे दोनों की स्किल एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करेगी और बिजनेस को आगे लेके जाएगी। What do they do? इनके लिए इस पर्टिकुलर चीज का आंसर ढूंढना उतना ही ज्यादा टफ और कंफ्यूजिंग था जितना आप लोगों के लिए है। जैसे आप लोगों में से काफी सारे लोग यूट्यूब पे सर्च मार के ढूंढते रहते हैं कि बेस्ट स्किल्स कौन सी होंगी जिससे आप ऑनलाइन पैसा कमा सकते हैं। इनकी स्टोरी भी डिफरेंट नहीं थी, इन्होंने भी उन्हीं तरीके के क्वेश्चंस को यूट्यूब पे सर्च किया, चीजों को ढूंढा and they started working on content writing, video editing, graphic designing all together. अगर मैं इनकी इंडिविजुअल जर्नी के बारे में बात करूं तो इनमें से एक ने सिर्फ कंटेंट राइटिंग करना स्टार्ट किया और दूसरे ने वीडियो एडिटिंग और ग्राफिक डिजाइनिंग। और धीरे धीरे when they started working together they got into all these three things. Individually इन दोनों का यही मानना है कि कंटेंट क्रिएट करना इज एवरीथिंग, चाहे वो रिटन फॉर्मेट में हो या फिर वो विजुअल फॉर्मेट में हो। इस वजह से इन्होंने इन चीजों को सीखने के लिए स्टार्ट किया। स्किल्स को सीखने के बाद में, प्रैक्टिस करने के बाद में इन्होंने रीच आउट करना स्टार्ट किया अलग-अलग लोगों को, यूट्यूबर्स को, छोटे-छोटे ब्रांड्स को, ताकि छोटा-मोटा काम मिल पाए। हाँ, स्टार्टिंग में इनको 500-600 रुपए पर प्रोजेक्ट मिलता था, जो ये डेफिनेटली धीरे-धीरे स्केल करना चाहते थे, क्योंकि 500-600 रुपए एक प्रोजेक्ट के ऊपर काम करना, महीने में ऐसे 4-5 प्रोजेक्ट करोगे तो 2000-3000 से ज्यादा आप कमा नहीं पाओगे। यही चीज इन्होंने भी डिसाइड करी, they wanted to scale things individually. और कैसे इन्होंने 2-3 हजार रुपए महीना कमाने वाली पॉसिबिलिटी को चेंज किया 20 से 40 हजार रुपए इंडिविजुअली कमाने वाली चीज में, वो मैं आपको बताता हूँ। How did they earn more? अब इस पर्टिकुलर चीज के दो पार्ट्स होंगे, पहला when they were working as an individual, दूसरा when they were working together. तो when they were working individually, जब ये 500 से 600 रुपए पर वीडियो एडिटिंग या फिर पर राइटिंग असाइनमेंट का कमाते थे, तो इनके लिए कैसे पॉसिबल हुआ उस चीज को इंक्रीज करना। अगेन कॉमन ग्राउंड पे बात करूं तो इनकी कुछ सिमिलर स्ट्रैटेजीज थी। पहले ऑफ कोर्स इन्होंने स्टार्ट किया ड्रॉप सर्विसिंग का काम करना, यानी कि 600 रुपए 700 रुपए की वीडियो एडिटिंग का जो काम है वो आगे ये 400 रुपए में करवा लेते थे और बीच में जो पैसा होता था वो हो जाता था इनका। ड्रॉप सर्विसिंग का काम ये उन क्लाइंट्स के लिए करते थे जो इनके रेगुलर क्लाइंट्स नहीं होते थे, जिनसे ऑन एंड ऑफ काम आता रहता था, क्योंकि वो वैसे भी बहुत इंपॉर्टेंट क्लाइंट्स नहीं थे इनके। और जो क्लाइंट्स इनके बहुत ही रेगुलर क्लाइंट्स होते थे उन लोगों के लिए एडिटिंग खुद करते थे, चीजों के ऊपर अच्छे से ध्यान रखते थे, कुछ एक्स्ट्रा वैल्यू एडिशन ऐड करने की कोशिश करते थे ताकि वो धीरे-धीरे इस पैसे को बढ़ाने की पॉसिबिलिटी को इंक्रीज करें। They started asking for more money. अब क्योंकि काम में जब वो विजिबल होता है तो ऑफ कोर्स एक यूट्यूबर या फिर एक क्लाइंट क्यों एक्स्ट्रा पे नहीं करेगा ऐसे लोगों को। And that is how they started making 1500 के आसपास इन प्लेस ऑफ 500-600 रुपए पर प्रोजेक्ट। और तीसरा इन्होंने ये समझा कि इंडिया में शायद इतना ज्यादा पैसा नहीं है। They started reaching out to YouTubers और क्रिएटर्स from developed nations, जहां से इन्हें ऑन एन एवरेज पांच हजार से आठ हजार रुपए पर असाइनमेंट मिल जाता था। तो ऐसे इन्होंने दो तीन हजार रुपए महीने को इंक्रीज किया बीस से चालीस हजार रुपए महीने पर when they were working as two individuals. दूसरा part of course when they started working together, इनके लिए ये जो कॉमन स्ट्रैटेजीज हैं ये तो काम कर ही रही थी, दे वर फॉलोइंग दैट. उसी के साथ में they started working on networking very strongly. एक इंडिविजुअल नॉर्मल सा क्लाइंट होना जो एक सिंगल यूट्यूबर है जिसकी कोई कंपनी नहीं है, उससे काफी बड़ा काम आपको मिल सकता है अगर आपके पास में कोई ब्रांड है या कोई ऐसी कंपनी है जो आपको रेगुलर काम दे सकती है, जो बहुत ही ज्यादा हेविली इन्वेस्टेड है। तो इन्होंने उसी चीज को समझा, they started reaching out to a lot of corporate clients और अभी इनके पोर्टफोलियो में they have more than 43 companies जो रेगुलरली इनको काम देती है। They started hiring more people और ये जो लोग करते थे ये होता था प्रोजेक्ट बेसिस पे और इंटर्न्स को हायर करके, क्योंकि वो उनके लिए लो कॉस्ट होता था। ऑफ कोर्स इनके पास में कुछ लोग ऐसे हैं जो परमानेंट काम करते हैं, पर maximum they rely on interns और ऐसे लोग जो काम सीखना चाहते हैं, जिनको ये हेल्प कर सकते हैं और जो बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं भी होता है। और ऐसे लोग जो बहुत ही ज़्यादा हाईली एफिशिएंट हैं पर वो प्रोजेक्ट बेसिस पे उनको पे करते हैं, क्योंकि मंथली पे करना उनके लिए थोड़ा एक्सपेंसिव हो जाता है। और I am pretty sure in strategies के अलावा भी इनके पास में काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें होगी जिनके ऊपर ये काम करते हैं और हर एक इंसान पूरी की पूरी चीज़ें बहुत ही ट्रांसपेरेंटली शेयर करता भी नहीं है, विच आई टोटली अंडरस्टैंड, पर जितना आपको जानना चाहिए उतना आपके लिए ये चीज़ है और अगर आप इनके ऊपर काम करते हैं you can definitely do wonders. How much do they earn now? ये एक ऐसी चीज है जिसके लिए आप डेफिनेटली वेट कर रहे होंगे और I am very happy to share कि अभी फिलहाल के लिए जो इनकी मंथली इनकम है वो है लगभग आठ लाख रुपए महीना। और मैं यहाँ पे प्रॉफिट के बारे में बात कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे टोटल रेवेन्यू के बारे में बात नहीं कर रहा। जब इन्होंने काम करना स्टार्ट किया था तो पहले ही महीने दे डबल देयर इनकम, उसके बाद में ट्रिपल, चार गुना, दस गुना होती गई and they are definitely making a lot of money now. जब मैंने इनको आगे आने वाले दो साल के प्लान के बारे में बोला तो रेवेन्यू वाइज इन्होंने बताया कि दे डेफिनेटली बिलीव कि वो एक करोड़ के आसपास का रेवेन्यू करना स्टार्ट कर देंगे मंथली, earning a profit of more than forty lakhs per month. मुझे नहीं लगता कि मेरे लिए इससे बेहतर ट्रैवल टाइम को यूज करने की पॉसिबिलिटी हो सकती थी। मतलब इतनी अमेजिंग कॉन्वर्जेशन, इतने अमेजिंग इनसाइट्स, ऐसे लोगों से मिलना जो आपसे आधी उम्र के हैं और डेफिनेटली आपसे काफी अमेजिंग काम कर रहे हैं। पर्सनली मेरे लिए भी काफी सारी लर्निंग्स थी उस कॉन्वर्जेशन में and I am pretty sure आप लोगों के लिए भी रही होगी। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना ताकि हम एक पॉडकास्ट कर पाए इन्हीं दोनों अमेजिंग टीनेजर्स के साथ में। और मैं डेफिनेटली यही एक्सपेक्ट करूंगा कि इन अमेजिंग टीनेजर्स के जैसे आप में से काफी सारे और ऐसे अमेजिंग टीनेजर्स निकलें जो मेरे जैसे और लोग जो ट्रैवल कर रहे हैं उनके साथ में अपनी सक्सेस स्टोरी को शेयर करते हुए उनके अमेजिंग टाइम को स्पेंड करने में हेल्प करेंगे। बाकी इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मैं आपको मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and keep hustling.